Hello friends, stock market outlook for tomorrow की इस वीडियो में आपका स्वागत है। और जैसा कि हम चर्चा कर रहे थे कि भाई बाजारों के अंदर ऊपरी लेवल पर सस्टेनेबिलिटी नहीं लग रही और बाजारों में अब एक अच्छी गिरावट जो है आई है। अब इस गिरावट का श्रेय किसको जाता है वो तो हमने चर्चा कर ली पहली वीडियो में, लेकिन अभी जो हमारे को लग रहा है कि निफ्टी बैंक इस महीने के क्लोजिंग से पहले पहले इक्कीस पाँच सौ लगा सकता है और हालाँकि हमारा आउटलुक थोड़ा सा और भी बेरिश हो सकता है जब इक्कीस पाँच सौ का टूटेगा। तो अभी भी जो बाजार है सेल ऑन राइज है। और अब अगर हम बाजार में देखें तो अब बाजार की जो पोस्टर बॉय था वो पिट रहा है, मतलब अब बाजार का जो पोस्टर बॉय है ना उसकी पिटाई हो रही है। बाजार का पोस्टर बॉय क्या था? पीएसयू स्टॉक इंडेक्स में अगर हम देखें तो रिलायंस, और रिलायंस की भी बारी नहीं आई, और अदानी ग्रुप। तो अब रिलायंस को तो छोड़ देते हैं क्योंकि वो बाद में चला था। अब दो पोस्टर बॉय आज उड़ा दिए बाजार ने। पहला पीएसयू स्टॉक्स, और पीएसयू स्टॉक्स में अगर हम स्मॉल कैप में आ जाएं, डिफेंस, जो भी डिफेंस जिसके ऊपर लिखा है डिफेंस स्टॉक है, या जो भी मीडिया ने आपको डिफेंस की स्टोरी बनाई, चाहे वो शिपयार्ड का शेयर है, चाहे वो डिफेंस का शेयर है, चाहे वो उसमें रेल लगा हुआ है, क्योंकि रेलवे स्टॉक्स में बहुत तेजी थी, रेलवे की पिटाई हुई आज, रेलटेल जैसे शेयर तो बीस परसेंट ही चले गए आज। इसके अलावा जो शेयर में मैनिपुलेशन जबरदस्त थी, क्योंकि स्मॉल कैप कुछ शेयर्स थे और उनमें भी मुझे लग रहा है और भयंकर गिरावट आएगी, वो अभी शेयर संभलने वाले नहीं है। अब हालांकि अब बात करें सबसे पहले लार्ज कैप की, तो आज गिरावट कहाँ थी? पावर ग्रिड में। पावर ग्रिड हमारा share stock for the month भी रहा है और इसकी कॉर्पोरेट एडजस्टमेंट होने से पहले ये शेयर वहाँ से चालीस पचास परसेंट राइज हो भी चुका है। अब हम वेट एंड वॉच करेंगे पावर ग्रिड में। अभी पावर ग्रिड में हमें लग रहा है कि अभी और फर्दर गिरावट आएगी। कोल इंडिया सात परसेंट, अदानी पोर्ट सात परसेंट, अदानी इंटरप्राइजेज सात परसेंट, एन टी पी सी छः percent, Tata steel five point eight, O N G C five point five seven, U P L four point six. U P L को तो रिजल्ट इतने ख़राब है, यूपीएल में तो अभी हाथ ही नहीं लगाना जब तक परफॉर्मेंस ठीक नहीं होती। भारत पेट्रोलियम और टाटा मोटर्स, ये सारे शेयर्स कमज़ोर थे। अब डिफेंसिव आज संभाल रहे थे आईटीसी। बैंकों में जो बैंक मतलब हम आज की डेट में मान रहे हैं कि वो ठीक वैल्यूएशन वो दोनों आज बचा लिया, वो गिरे नहीं, एच डी एफ सी और कोटक। इसके अलावा आई सी आई सी आई बैंक में भी आज जो है तेजी थी पॉइंट सिक्स सिक्स परसेंट की। बट मुझे लगता है कि पीएसयू बैंकों के स्टॉक्स जो है बहुत मीडिया में बड़ी रिपोर्ट थी और हमें कह रहे थे यार पीएसयू में हमें नहीं लगता, बट आज पीएसयू बैंकों की भी धज्जियाँ उड़ाई हैं अच्छे से। मुझे लगी अभी और उड़ेंगी। पीएसयू के जो बैंकिंग स्टॉक्स हैं वो भी शायद अभी सस्टेनेबल नहीं रहने वाले। इवन मुझे लग रहा है एसबीआई भी चार पाँच परसेंट और टूट सकता है। अब बात करते हैं आईसीआईसीआई बैंक की, तो ये थोड़ा सा स्ट्रेंथ है, तो ये वैल्यूएशन वाइज अभी हो सकता है संभाल ले, बट हो सकता है चालीस पचास रुपये की गिरावट आईसीआईसीआई बैंक भी कभी भी दिखा सकता है। तो कुल मिलाकर हालाँकि अभी जो बैंकिंग स्टॉक्स हैं वो बाजार को संभालने की चेष्टा कर रहे थे, अगर आज बैंक भी टूट जाते ना तो बाजार का बहुत बुरा हाल हो जाता है। तो बैंकों ने संभाल लिया, और बैंकों ने संभाला इसलिए क्योंकि बैंक में जो तेजी करने वाले प्लेयर थे उनकी आज एक्सपायरी थी, तो बैंक निफ्टी की एक्सपायरी थी। अब कल तो एक्सपायरी है नहीं, अब कल है निफ्टी की एक्सपायरी, हालाँकि वो बैंकिंग स्टॉक भी वहाँ पे रोल प्ले करेंगे। तो तेजी वाले अब कल बैंक को तो, क्योंकि बैंकों को में तो आज माल लाद दिया गया है, तो अगर कल बैंकों में भी बाइंग करने की कोशिश करेंगे तेजी वाले लोग तो बैंकों में वो पहले ही ओवरबोट हो गए, तो बैंकों में कल सेलिंग आएगी। निफ्टी के जो दूसरे शेयर्स हैं वो शायद संभालने की कोशिश करें, और हो सकता है कि दोपहर के बाद एक पुल बैक मिले आपको, और सुबह एक पैनिक वाला माहौल जो है निफ्टी बैंक निफ्टी दोनों में बनता हुआ नजर आएगा। स्मॉल कैप और मिड कैप में बनेगा ना भाई, वहाँ पे इंप्रूवमेंट नहीं आएगी, वहाँ पे थोड़ा संभलना है। कुछ शेयर सेलेक्टिवली पुल बैक करेंगे, बट फंडामेंटली अभी भी स्मॉल कैप इंडेक्स बहुत ज़्यादा ओवर वैल्यूड है। Nifty bank four six nine eight one, तीन सौ एक पॉइंट की गिरावट, कोई बहुत बड़ी गिरावट नहीं है। निफ्टी ने तो अब निफ्टी बैंक ने तो बारह बारह सौ पॉइंट की, लेकिन जहाँ निफ्टी बैंक की तीन सौ की ना, वहाँ स्मॉल कैप मिड कैप में धज्जियाँ उड़ गई हैं। तो निफ्टी बैंक निफ्टी ने कुछ खास नहीं किया। तो निफ्टी भी देखिएगा, जहाँ निफ्टी भी तीन सौ पॉइंट गिरे और बैंक निफ्टी भी तीन सौ पॉइंट गिरे, तो इसका मतलब बैंकों ने तो संभाला पूरा बाजार। अगर बैंक ज़्यादा गिर जाते तो भैया निफ्टी का तो मतलब कचरा हो जाता है आज। अब निफ्टी का कचरा करेंगे कल, एक बार तो होगा सुबह के सेशन में, फिर वो देखते हैं बारह एक बजे पुल बैक आ सकता है, और बारह एक बजे पुल बैक आ गए तो ठीक है, अदरवाइज धीरे धीरे बेसिस पर अगर हम देखें तो जैसे ही बाजार ऊपर आएगा, मान लेते हैं कि सुबह एक पैनिक हमें लग रहा है कि निफ्टी बैंक निफ्टी में आए, उसके बाद एक पुल बैक आएगा भी निफ्टी में, तो वो देखना पड़ेगा कि सस्टेन हो रहा है नहीं हो रहा है। लेकिन अगर वो सस्टेन हो भी गया दिन में, क्योंकि कल वीकली एक्सपायरी है, तो फिर वो दोपहर में पिघल जाएगा या फिर अगले दिन में यानी कि फ्राइडे में पिघल जाएगा। ठीक है जी, कल भी एक वोलेटाइल सेशन की हम उम्मीद कर रहे हैं। अब देखिए निफ्टी बैंक में जो कैंडल बनी है, अब ये जो चार candle back to back red बनी है, इनसे अंदेशा तो ये हो रहा है कि भाई बाजार जो है forty six thousand three hundred की तरफ आएगा और इसकी काफ़ी अच्छी प्रबल संभावना हो गई है, क्योंकि ब्रॉडर मार्केट में जो है सेलिंग हुई है उसको देखते हुए ICICI bank, Kotak, H D F C तीन बैंक तो यार प्लस में थे, तीन दिग्गज जब प्लस में थे तब भी निफ्टी बैंक चला गया माइनस में। तो आज गिरावट आई थी एस बी आई में, पी एन बी में, बैंक ऑफ बड़ौदा में। तो ये शेयर्स थे जो गिरावट जो है में कंट्रीब्यूट कर रहे थे। तो पी एस यू बैंकों का जो है नेगेटिव रोल था आज। और आज एफ आईज ने भी भाई सब चार हज़ार पाँच सौ पचानवे करोड़ बेचे हैं। डी आई ने आज पूरी जान जोक दी है, नौ हज़ार करोड़ की जो है बाइंग की है। कल आप फिर सिमिलर नंबर्स देखेंगे, कल डी आई फिर बाइंग करेंगे तो, लेकिन मुझे लग रहा है कि अगर एफ आईज के नंबर सेलिंग के रहे और साथ में जो एच एन आई इन्वेस्टर्स है वो भी देखिएगा बेचता जा रहा है। और बहुत सारी ऐसी पोजीशन है जो लीवरेज पे हैं और उनको भैया शेयर बेच के पैसा वापस लौटाना है एन बी एफ सीज़ का या बैंक्स का या जो भी मार्जिन ट्रेडिंग फैसिलिटी है। तो आपको एफ आई आईज़ के साथ साथ हो सकता है एफ आई आईज़ के डेटा इतने नेगेटिव ना रहे कल, लेकिन आपको एच एन आई इन्वेस्टर्स के जो डेटा है भी नेगेटिव ही रहेंगे। और 442 करोड़ की इंडेक्स फ्यूचर्स में जो है ये डेटा अपडेट नहीं है, बट हाँ आज जो है 13 मार्च के अंदर अगर हम देखें तो जो स्टॉक फ्यूचर्स है उसमें अच्छी खासी बाइंग की गई है, वो डेटा मैं भी आपके साथ शेयर करता हूँ। तो जो बाइंग की गई है वो मैं आपके साथ डिस्कस करता हूँ। वो बाइंग है 4827 करोड़ की, तो 4827 करोड़ की बाइंग है ये रेड कलर में, लेकिन ये बाइंग है। और इसी तरीके से स्टॉक फ्यूचर्स इंडेक्स फ्यूचर्स में तेरह सौ इक्यासी करोड़ बेच दिए, तो स्टॉक फ्यूचर्स कवर कर लिए हैं। इसका मतलब एफ आई समझ रहे हैं कि अगर हमने अगर ये कवर नहीं किए तो हमारे को फंसा सकते हैं। एफ आई कह रहे हैं भाई हम हमने स्टॉक फ्यूचर्स कवर कर लिया, ऊपर आएगा ना फिर दोबारा बेचेंगे, जो स्टॉक आज कवर किए हैं बाजार ऊपर आएगा फिर दोबारा से बिकते हुए नजर आएंगे। तो जो है cell on rise he market हमें लग रही है। आज 906 पॉइंट की गिरावट आपको सेंसेक्स में देखने के लिए मिली और इंडिया विक्स भी तकरीबन 6% बढ़ गया, जो 14.43 पे चला गया, वो तो हम इस डेटा में देख ही लेंगे। तो 14.43 पे 6% बढ़कर पुट कॉल रेशियो बहुत नीचे की तरफ आ गई, तो गिरावट की संभावना जनरली होती नहीं है इतनी कम पुट कॉल रेशियो में, तो यहाँ से एक रिकवरी आती है। तो हम ये उम्मीद कर रहे हैं कि अगर बाजार सुबह पैनिक में नीचे जाता है तो एक पुल बैक हम एंटिसिपेट कर सकते हैं। निफ्टी बैंक में हालांकि अभी इतनी ख़राब नहीं है, तो निफ्टी बैंक शायद कल थोड़ा सा कमज़ोर रहे फर्स्ट हाफ में, सेकेंड हाफ में हो सकता है कि निफ्टी थोड़ा सा सुधरे और सुधरने के बाद एंड के जो लास्ट के आधे पौने घंटे हैं उसमें कुछ भी हो सकता है, तो वहाँ से उसमें भी सेल ऑफ आ सकता है। तो निफ्टी बैंक निफ्टी में मैं इतना ज़्यादा अभी फोकस नहीं कर रहा हूँ, पर मुझे स्मॉल कैप और मिड कैप में अभी भी पेन ज़बरदस्त लग रहा है। और निफ्टी बैंक निफ्टी में भी सेल ऑन राइज ही रहेगा, लेकिन वहाँ से ज़्यादा जो डैमेज हो रहा है वो रिटेल के पोर्टफोलियो में हो रहा है। इंडेक्स में इतनी बड़ी गिरावट नहीं है। मोस्टली जो इन्वेस्टर्स हैं उनके पोर्टफोलियो, जो रिटेल वाले जो इन्वेस्टर्स हैं, तकरीबन 2% से लेके 5-6% तक की गिरावट मोस्टली पोर्टफोलियो में देखने के लिए मिली होगी। और डाउ जोन्स इंडस्ट्रियल एवरेज एक सौ सैंतीस पॉइंट चल रहा है, 84 के आसपास जो है ब्रेंट क्रूड चला गया। और ऑप्शन चेन के अंदर तो देखिएगा बाईस हज़ार की कॉल के अंदर क्या ज़बरदस्त राइटिंग हो गई है, बाईस एक सौ में राइटिंग, बाईस एक सौ पचास, बाईस दो सौ, ज़बरदस्त राइटिंग, कॉल राइटिंग आपको देखने के लिए मिल रही है। और पुट राइटिंग इक्कीस नौ सौ के ऊपर, और ये सारी अनवाइंड हो गई है। तो अल्टीमेटली इसको देख के ऐसा लग रहा है कि शायद आपको एक बार बाजार नीचे जाए, वहाँ से एक पुल बैक हम एंटिसिपेट कर रहे हैं कि एक बार आना चाहिए, 11 बजे आए, 12 बजे आए, और उसके बाद वो पुल बैक सस्टेन कर सकता है दो ढाई बजे तक। अगर नहीं करता है तो भाई बाजार फिर लास्ट के आधे पौने घंटे में फिर नीचे जाएगा।
तो कुल मिलाकर अभी जो आउटलुक है वो हमारा नेगेटिव है, लेकिन बट हम ये मान रहे हैं कि बीच बीच में बाउंस आते रहेंगे, ऐसा नहीं कि वन वे गिरेगा बाजार, ठीक है जी। बट हाँ, आउटलुक जो है अभी नेगेटिव हो गया। इसके बाद जो अब क्या होगा कि जो डिलीवरी बेस्ड बाइंग है उसकी परसेंटेज घट जाएगी। जब इस तरीके का फॉल होता है तो लोग खरीदते हैं, पर शाम को अगर बाजार नहीं संभलता तो फिर वो कहते हैं चलो यार इसको बेच के निकलो, कल देखेंगे। तो आज हम देख रहे हैं बहुत सारे शेयर्स के जो है डिलीवरी परसेंटेज घटते हुए नजर आ रहे हैं। अगर हम निफ्टी बैंक में भी देखें तो निफ्टी बैंक में 47,000 पे कॉल राइटिंग भी ज़बरदस्त है और पुट राइटिंग भी ज़बरदस्त है। तो एफ आईज जो निफ्टी बैंक है उसमें डेटा कोई ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है, मंदी का भी ना तेज़ी का भी, लेकिन बैंक सॉरी बैंक निफ्टी में ज़्यादा मंदी तेज़ी का नहीं है, लेकिन निफ्टी में एग्रेसिवली कॉल राइटिंग हमें देखने के लिए मिल रही है। तो अब ये तो थी बात आज, ये हमने चर्चा कर ली आपके साथ, क्योंकि हम पहले एक हफ्ते पहले ही आपके साथ चर्चा कर चुके थे भाई हमें तो सीधा सीधा करेक्शन लग रही है स्मॉल कैप में। हमारा कैप्शन ही यही था कि small cap ready for correction, और वहीं पर देखिएगा मेजर डैमेज हुआ है। और आज जहां पे गिरावट थी भाई रेल टैल के उड़ा दिए धज्जियां बीस परसेंट। उसके बाद इंडिया पेस्टिसाइड्स बीस परसेंट, पैसलो डिजिटल लगभग बीस परसेंट, रिलायंस इंफ्रा साढ़े चौदह परसेंट, पूर्वांकरा साढ़े चौदह परसेंट, एक्शन कंस्ट्रक्शन ये मतलब एक बुल रन का जो है हीरो रहा है, इसकी भी साढ़े चौदह परसेंट, किर्लोस्कर ब्रदर्स साढ़े तेरह परसेंट, क्विक हिल तेरह परसेंट, ओथम इन्वेस्टमेंट संगम इंडिया जैसे शेयर तेरह परसेंट। इसके बाद देखिएगा बी एल एस इंटरनेशनल, ये वीज़ा वाली जो सर्विसेज है और इसकी जो सिस्टर कंसर्न है उसकी लिस्टिंग भी हुई थी अभी पीछे अच्छे प्रीमियम पे। और स्वैन एनर्जी मतलब पावर लगाओ, इंफ्रास्ट्रक्चर लगाओ, डिफेंस लगाओ, सब उड़ा दिया। एडलविस एन बी एफ सी की वजह से देखिएगा बारह percent, I T D C cementation बारह परसेंट, काईटेक्स गारमेंट बारह परसेंट, फिलाटेक्स टेक्सटाइल वाले शेयर्स भी आज नीचे थे, इंडिया निपोन बारह परसेंट, जिंदल साहब बारह परसेंट, और रेलवे के जो शेयर्स हैं I R F C आप बात करें, आर वी एन एल पड़ी है, इरकॉन पड़ी है, ठीक है जी, कहीं पर आप देख लीजिएगा आठ नौ दस परसेंट से कम कुछ था ही नहीं। तो दस दस बारह बारह परसेंट जो है वो शेयर टूटते हुए नजर आया। तो पी एस यू पे भी आज का आज गिरी है, और स्पेशली जो स्मॉल कैप मिड कैप के जो पी एस यूज़ हैं उन पे ज़्यादा। और सबसे खास बात ये उनमें देखिएगा जो सट्टा है वो भी ज़्यादा हो रखा था, तो सट्टे का जो असर है वो ज़्यादा सेलिंग पे हमें देखने के लिए मिला है। इस वीडियो के बाद मैं आपके साथ चर्चा करूंगा, कोशिश करूंगा, आप वेट कर सकते हैं, एक अल्फा मेंबर्स के साथ हम वीडियो करेंगे। जो शेयर्स हमारे स्टॉक फॉर द मंथ रहे हैं, जो मन में आपके विचार आ रहे हैं वो कमेंट बॉक्स में जो इस वीडियो या दूसरी वीडियो के नीचे डालिएगा, उनसे रिलेटेड जो सवाल होंगे उनको हम जो है उस वीडियो में चर्चा करेंगे। तकरीबन जो है एक घंटे का समय लग जाएगा इस वीडियो और उस वीडियो के बीच में। तो आपके जो भी कमेंट होंगे उसके हिसाब से मैं आपके साथ आपके क्वेश्चन आंसर लेने की कोशिश करूंगा।